हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का डाउटनट की केमिस्ट्री की क्लास में। मेरा नाम है, क्या नाम है मेरा, जल्दी से बता दो। अब तो यार तुम्हें याद हो ही गया होगा, अब तो नींदों में पूछ लूँ मैं तुमसे तब तुम्हें पता होगा क्या नाम है मेरा। मेरा नाम है स्वाति एंड चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं that is carbon and its compounds. अब भाई इस चैप्टर के हमारे दो लेक्चर्स हो चुके हैं। पहले लेक्चर में हम लोगों ने वर्सेटाइल नेचर के बारे में डिस्कस किया था कि भाई कार्बन अपना इतना वर्सेटाइल क्यों है, हर जगह मिल जाता है। उसके बाद कार्बन के एलोट्रॉप्स के बारे में डिस्कस किया था कि क्या एक पेंसिल से भी डायमंड बन सकता है, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस करी थी। आज है हमारा तीसरा लेक्चर जिसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कोवलेंट बॉन्डिंग किस तरीके से होती है। अब कोवलेंट बॉन्डिंग क्या है, ये एक तरीके के रिश्ते हैं, जैसे हम ह्यूमंस के बीच में रिश्ते बनते हैं ना, आपका और आपकी फ्रेंड का रिश्ता होता है, आपका और आपकी किसी स्पेशल फ्रेंड का, समझ रहे हो, स्पेशल फ्रेंड का रिश्ता होता है। उसी तरीके से हमारे जो कार्बन के कंपाउंड्स होते हैं वो भी आपस में एक दूसरे के साथ रिश्ते बनाते हैं। अब ये रिश्ते किस प्रकार बनते हैं, क्या-क्या कंडीशंस होती हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। जो ये टॉपिक है आप लोगों के लिए टेंथ की क्लास में तो इम्पॉर्टेंट है ही, आपकी जो हायर क्लासेस है ग्यारहवीं और बारहवीं में भी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होगा, क्योंकि पूरी की पूरी केमिस्ट्री सिर्फ इसी टॉपिक के इर्द गिर्द घूमती रहेगी, ठीक है। तो जल्दी से फिर अपनी क्लास शुरू करते हैं लेके बोहर बाबा का नाम, ठीक है, नील्स बोहर, मतलब वो वाले बोहर बाबा का नाम। तो एक बारी मैं थोड़ी अपनी तारीफ में चीज़ें कह देती हूँ। कार्बन के बारे में तो इतनी सारी चीज़ें पढ़ी हैं तुमने, थोड़ा सा स्वाति मैडम की और तारीफ सुन लेते हैं। Hello everyone, I am Swati Rathi और केमिस्ट्री टीचर, और ये मैं हूँ, ठीक है। चलिए, सो, आज की क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे, कोवलेंट बॉन्डिंग। किस किस में कोवलेंट बॉन्डिंग पढ़ेंगे, एल्केन्स में, एल्कीन्स में एंड एल्काइंस में, ठीक है जी। So it is going to be a very interesting and a very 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 important lecture, so you people can not afford to miss it, okay. चलिए आगे चलते हैं। सो लेट अस सी थोड़ी बहुत स्टडी टिप्स अपनी, क्योंकि आए दिन हमारी क्लास में नए बच्चे जुड़ते रहते हैं, तो मैं चाहती हूँ कि हमारे सारे बच्चों को पता चले कि भाई स्वाति मैडम की क्लास में किस तरीके से पढ़ाई की जाती है। आप लोगों को नोट्स बनाने हैं और नोट्स में जो स्टार पॉइंट है उन्हें नोट डाउन कर लो, और मैं ncert के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताती रहती हूँ आपको, वो अंडरलाइन करने हैं। लिसन टू क्लास, स्पैमिंग नहीं करनी है, स्पैमिंग नहीं करनी है, बाकी सारे डाउट एक्सेप्टेबल हैं। Send your doubts in the comment section. इस वीडियो का जो नीचे का कमेंट सेक्शन है, not live chat, comment section, comment section में जो भी डाउट्स लिखोगे क्लियर हो जाएंगे। मैंने पिछली क्लास में भी बच्चों के जो डाउट्स थे वो क्लियर किए हैं। सो, इस चीज़ में तो you can be free कि हाँ ये मैडम अपने डाउट क्लियर कर देगी, ठीक है। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं कोवलेंट बॉन्डिंग के बारे में। तो जो इससे पहले वाला चैप्टर था मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, किस किस ने पढ़ा है भाई मेटल्स एंड नॉन मेटल्स? बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर सा चैप्टर था। उस चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था कोवलेंट बॉन्डिंग के, सॉरी आयनिक बॉन्डिंग के बारे में कि यार आयनिक बॉन्डिंग क्या होती है, जब कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाता है। When complete transfer of electron takes place, such kind of bonding is known as ionic bonding. मैं एक बारी तुरंत से तुम्हें आयनिक बॉन्डिंग बता देती हूँ क्या होता है। जैसे सपोज, जैसे हमारे यहाँ पर यूजुअली क्या होता है, जब शादियाँ होती हैं तो लड़की जो होती है, लड़की जो होती है वो पूरी तरीके से लड़के के घर चली जाती है ना, कंप्लीट ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। सो लड़की अपना घर छोड़ के पूरी तरीके से लड़के के घर में शिफ्ट हो जाती है। तो उसी तरीके से आयनिक बॉन्डिंग में क्या होता है, ये है ए और ये है बी। सपोज ए ने अपना पूरा का पूरा एक इलेक्ट्रॉन बी के पास ट्रांसफर कर दिया, शेयरिंग नहीं हो रही है। इन दो शब्दों के ऊपर आपको ध्यान देना है, complete transfer and sharing. Complete transfer का मतलब पूरी तरीके से हो गया, तो अब लड़की और लड़के के बीच में आयनिक बॉन्ड बन गया है, कोवलेंट बॉन्ड नहीं है। ए और बी के बीच में आयनिक बॉन्ड बन गया है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं एक केस बताती हूँ तुम्हें, तुम मुझे बताना। डोरेमोन हमारे यहाँ के सारे बच्चों ने देखा होगा ना, सारे पता है, वो नीला सा, नीला सा ही होता है ना डोरेमोन। कैसा कलर होता है डोरेमोन को? ब्लू ही होता होगा। वो नीला सा जो है अपना गुड्डा, उसका दोस्त है नोबिता और उसका एक और दोस्त है जियान और उनकी एक और दोस्त है शिजुका। तो शिजुका का बर्थडे है, तो जियान और नोबिता मिलके गए शिजुका के लिए केक लेने के लिए, ठीक है। अब जियान ने पहला केस, पहला केस क्या किया जियान ने, फर्स्ट केस नोबिता से उसके पचास रुपए पूरे के पूरे छीन लिए। उसके पास ना कुछ पैसों की कमी पड़ रही थी, उसने पूरे के पूरे नोबिता से पचास रुपए छीन लिए और खुद उन पैसों का केक ले आया, ठीक है। सेकंड केस सिनेरियो, नोबिता ने अपने पचास रुपए दिए एंड जियान ने भी अपने पचास रुपए दिए, दोनों अपने पचास पचास रुपए शेयर करके आ, क्या है उसका नाम लड़की का, शिजुका, उसके लिए केक लेकर आ रहे हैं। तो पहला केस जिसमें जियान नोबिता से पचास नहीं सॉरी सौ रुपए छीन रहा है, पूरे के पूरे सौ रुपए छीन रहा है, that is an ionic bonding. और सेकंड केस जहां पे जियान भी अपनी तरफ से पचास रुपए दे रहे हैं और शेयरिंग हो रही है, उसको मैं कहूंगी covalent bonding. So complete transfer is ionic bonding, sharing of electron is covalent bonding. आया समझ में? जिसको समझ में नहीं आया कमेंट सेक्शन में जाके लिख देना मैडम शिजुका जियान, बस शिजुका जियान लिख देना या फिर जियान नोबिता लिख देना, मैं समझा दूंगी वापस से। तो जहां कहीं पर भी कोवलेंट बॉन्डिंग शब्द हो, आपको एक चीज जरूर याद रखनी है, which is sharing of electrons. यार एक सेकेंड, ये पेन कुछ ठीक से काम नहीं कर रहा है, लेट्स चेंज द पेन. ठीक है, बच्चों के लिए बढ़िया पेन यूज करेंगे हम। So sharing of electron takes place. अब यार जब कोवेलेंट बॉन्डिंग बनती है तो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है। बॉन्ड क्या होता है? रिश्ता। बॉन्ड क्या होता है? रिश्ता। मैं यहां लिख देती हूँ, स्पेलिंग गलत हो तो प्लीज करेक्ट कर लेना, मैं इंग्लिश मीडियम की टीचर हूँ, हिंदी मीडियम की नहीं। रिश्ता। अब जो ये रिश्ते होते हैं बेटा वो तीन तरीके के होते हैं। सिंगल बॉन्ड, सारी चीजें नोट डाउन कर लो, single bond, double bond and triple bond. ठीक है, तीन तरीके के रिश्ते होते हैं। इन्हें हम दिखाते कैसे हैं? सिंगल बॉन्ड को दिखाते हैं सिंगल डैश से, डबल बॉन्ड को दिखाते हैं डबल डैशेस से, एंड ट्रिपल बॉन्ड को दिखाया जाता है ट्रिपल डैशेस से। इतना क्लियर है कि नहीं? चमका कि नहीं चमका? ट्विंकल ट्विंकल हुआ कि नहीं हुआ? सारे के सारे बताओ कमेंट सेक्शन में जाके, ट्विंकल ट्विंकल हुआ कि नहीं हुआ? इसमें तो कुछ भी नहीं है कि यार शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है, बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, तीन तरीके के बॉन्ड होते हैं, सिंगल, डबल एंड ट्रिपल। अब जो ये बॉन्ड्स हैं ये बन कैसे रहे हैं? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है मैम, बट ये इलेक्ट्रॉन्स शेयर कैसे हो रहे हैं, ये कैसे हो रहा है? जो ये सिंगल बॉन्ड है इसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे होंगे, डबल बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे होंगे एंड ट्रिपल बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे होंगे। अभी के लिए मैं बस लिखवा रही हूँ, जब मैं समझाऊंगी तब पता चल जाएगा, बट अभी के लिए लिख लो, two electrons are shared in total. एक सिंगल बॉन्ड जो बनेगा ना उसमें हमेशा दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर होंगे आपस में, टोटल में दो इलेक्ट्रॉन्स। दिखाऊंगी मैं, अभी मैं चाहती हूँ तुम नोट्स बना लो इसलिए लिखवा रही हूँ, आई विल शो यू, दो मिनट का वेट करना है बस। टू इलेक्ट्रॉन्स आर शेयर्ड. अब देख यहां पर दो बॉन्ड है तो इस बॉन्ड को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स लगे होंगे और इस बॉन्ड को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स लगे होंगे, तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हुए? टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हुए? इसको बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स और इसको बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स, तो टोटल चार इलेक्ट्रॉन हुए। ठीक है, इसको बनाने में दो इलेक्ट्रॉन, इसको बनाने में दो इलेक्ट्रॉन, इसको बनाने में दो इलेक्ट्रॉन, तो टोटल छह इलेक्ट्रॉन शेयर हुए। ठीक है, तो अभी के लिए इसको बस नोट डाउन कर लो कि भाई जब भी एक सिंगल बॉन्ड बनता है मतलब दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, जब भी डबल बॉन्ड बनता है मतलब चार इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे हैं, एंड जब भी एक ट्रिपल बॉन्ड बनता है मतलब छह इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे हैं। ये मैं सिर्फ अभी लिखवा रही हूँ, समझाऊंगी। जल्दी से दस सेकंड का समय देती हूँ आपको, मैं इसको नोट डाउन कर लो। टेन, नाइन, एट, पाँच, चार, तीन, दो और एक। ठीक है, आगे चलते हैं। अब जैसे सपोज आपके पास है, आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी आनी चाहिए कोवलेंट बॉन्डिंग समझने के लिए। ये सबसे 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 बेसिक चीज है। You people need to understand electronic configuration लिखना अगर आप लोगों को कोवलेंट बॉन्डिंग सीखनी है तो। ठीक है, अब जैसे सपोज मैं आपको ऑक्सीजन के बीच में बना के दिखाती हूँ। ऑक्सीजन क्या होता है? O2। कई बार पूछा जाएगा तुमसे कि O2 के बॉन्ड्स दिखाओ या O2 का स्ट्रक्चर ड्रॉ करो। तो क्या करना है, जैसे जैसे मैं करती जा रही हूँ ना वैसे ही फॉलो करो चीजों को। देखो बहुत सारे अलग अलग तरीकों से हम इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं। एक तो एक कन्वेंशनल वे होता है चीज़ों को पढ़ाने का, जो मुझे आता ही नहीं है, मैंने कभी पढ़ाया ही नहीं उस तरीके से। एक नॉन कन्वेंशनल तरीका है जिससे मैंने पढ़ा था। तो जो जो मैं तुम्हें बता रही हूँ बस वो सुन और सीधा आंसर आ जाएगा तेरा। ठीक है, और अगर तुम्हें वो प्रॉपर मतलब अलग सा ही जो यूजुअली टीचर्स करवाते हैं वो फॉलो करना है तो तुम्हें पता है तुम दूसरी जगह पे जाके चीजें देख सकते हो। प्लेंटी ऑफ कंटेंट है यार यूट्यूब पे, तुम्हें ये चीज पता है। Everybody has plenty of content. तुम यहाँ आ रहे हो, मेरे पास पढ़ रहे हो, मतलब तुम्हें कुछ अलग तरीके से पढ़ना है ना, तुम्हें वो कन्वेंशनल तरीकों से नहीं पढ़ना है। तो ठीक है, फिर मैं पढ़ाती हूँ नॉन कन्वेंशनल तरीकों से। पेपर में आया ओ टू ड्रॉ कर। स्वाति मैम कैसे अप्रोच करती इस क्वेश्चन को? यार देखने से पता चल रहा है दो ऑक्सीजन है स्वाति, तो सबसे पहली चीज कर दो ऑक्सीजन बना दे। इतना तो कर ही सकती हूँ मैं, this is my first step. मैंने दो ऑक्सीजन बना दिए। अच्छा, अब क्या करना है, अब इन ऑक्सीजन के लुईस स्ट्रक्चर ड्रॉ कर। लुईस स्ट्रक्चर ड्रॉ करने सिखाए थे ना, जिसको नहीं आता एक बारी जल्दी से देख लो। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है आठ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है two comma six, K shell L shell. Outer most shell में इसके छह इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो छह इलेक्ट्रॉन्स ड्रॉ करने हैं। लुईस स्ट्रक्चर में ऐसे छह इलेक्ट्रॉन्स ड्रॉ करने हैं। इस वाले ऑक्सीजन के भी ऐसे ही होंगे, छह इलेक्ट्रॉन्स ड्रॉ करने होंगे। ठीक है, अब इस ऑक्सीजन को अपना ऑक्टेट पूरा करना है। This oxygen wants to complete its octet. तो ये क्या करेगा, क्या करेगा? ऑक्टेट पूरा करने के लिए इसको अपने यहाँ पर आठ इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, यानी इसको कहीं से दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए ही चाहिए। इस वाले ऑक्सीजन को भी अपना ऑक्टेट पूरा करना है, यानी कि इसको भी दो इलेक्ट्रॉन्स कहीं से चाहिए ही चाहिए। तो होगा क्या, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको बोलेगा भाई प्लीज मेरे साथ शेयरिंग में आ जा, मेरा ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको बोलेगा कि तू मेरे साथ शेयरिंग में आ जा, मेरा ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो ये दोनों प्यारे प्यारे इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयरिंग में आ जाएंगे। फिर ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको बोलेगा भाई शेयरिंग में आ जाना, ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। फिर ये वाला इसको बोलेगा, एक ना अलग तरीके की लव स्टोरी चल रही है, एक अलग तरीके का ब्रोमांस चलता है जब बॉन्डिंग बनती है। तो ये दोनों आपस में बॉन्डिंग हो जाएगी। इस ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत थी, तो इसने इस वाले ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन्स ले लिए, इसका ऑक्टेट पूरा हुआ। इस वाले ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत थी, तो इसने इसके ये दो इलेक्ट्रॉन आपस में शेयरिंग में ले लिए, तो इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, दो शेयर हो रहे हैं ना, वन एंड टू। तो क्या करोगे, ओ ओ दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं तो एक बॉन्ड बनाओ। मैम यहाँ पे भी दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं तो ऐसे बॉन्ड बना दो। बस ये बन गया तुम्हारा ऑक्सीजन का स्ट्रक्चर, ये बन गया तुम्हारा ऑक्सीजन का स्ट्रक्चर और ये डबल बॉन्ड आ गया। सो डबल बॉन्ड जब आया तो टोटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स शेयर हुए, वन टू थ्री फोर। यही तो लिखवाया था मैंने कि जब डबल बॉन्ड होगा तो टोटल में चार इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। अब जल्दी से आप लोग मुझे H2 का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाओ। अगर O2 तुम्हें समझ में आ गया है तो H2 तो और भी ज्यादा आसान होगा। H2 का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखा बेटा। क्या करना है, सबसे पहला स्टेप क्या था, स्वाति मैम ने बोला था कि दो हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन बना दो। फिर सेकंड स्टेप में स्वाति मैम ने क्या बोला था, हाइड्रोजन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। हाइड्रोजन के पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है तो हाइड्रोजन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर कैसे होगा, ये ये हम इन्हें ना आमने सामने इसलिए रख रहे हैं ताकि बॉन्डिंग दिखानी आसान हो जाए। मैं इन्हें ऊपर भी बना सकती हूँ, नीचे भी बना सकती हूँ, आमने सामने इसलिए लिख रही हूँ ताकि बॉन्डिंग आसान हो जाए। अब ये वाला हाइड्रोजन इसको बोलेगा भाई अपना इलेक्ट्रॉन दे देना शेयरिंग में, मेरा ड्यूप्लेट पूरा हो जाएगा। फिर ये वाला हाइड्रोजन इसको बोलेगा भाई तू अपना इलेक्ट्रॉन दे दे, मेरा भी ड्यूप्लेट पूरा हो जाएगा। तो ये बहुत ही प्यार से आपस में शेयरिंग में आ जाएंगे। एंड सिंस दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे हैं तो कितने बॉन्ड बनेंगे? जब दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर होते हैं, जब दो इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं तो एक सिंगल बॉन्ड बनता है। सो केवल दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं ना, एक दो, दो इलेक्ट्रॉन शेयरिंग में है, तो यहाँ पे केवल एक सिंगल बॉन्ड आ जाएगा। तुम लोगों ने अगर इससे पहले इस कॉन्सेप्ट को कभी भी नहीं पढ़ा है और ये तुम्हारी पहली क्लास है कोवलेंट बॉन्डिंग की, तो समझ में नहीं आएगा तुमको। तुम कितनी ही कोशिशें कर लो, कितनी ही मेहनत कर लो, नहीं आएगा समझ में, क्योंकि टाइम लेती हैं ये चीज़ें। तुम्हें सबसे पहले लुईस स्ट्रक्चर को समझना होगा, तुम्हें सबसे पहले थोड़ी सी कॉमन सेंस लानी होगी कि चीज़ों को किस तरीके से प्लेस करना है, इलेक्ट्रॉन्स को किस तरीके से प्लेस करना है। देख, जिस भी स्टूडेंट ने मेरी मेटल्स एंड नॉन मेटल्स की क्लास अटेंड करी है उनको पता है कि लुईस डॉट स्ट्रक्चर कैसे लिखना है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखनी है, तो उन बच्चों के लिए कंपैरेटिवली ईजी हो जाएगा। बट मैं यूँ नहीं कह रही हूँ कि मैं तुम्हारे ऊपर गिव अप कर रही हूँ और तुम्हें कभी भी समझ में नहीं आएगा, ना मैं तुम्हें कभी समझाऊंगी। मैं बस कह रही हूँ कि मैं अगर पेशेंट हूँ, अगर मैं पेशेंस रख रही हूँ तो तुम भी रखो, पूरी क्लास तक का वेट करो, शायद क्लास के एंड में चीज़ें समझ में आ जाए। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, थोड़ा सा डेटा फूक जाएगा तेरा, कोई नहीं, मैं रिचार्ज करा दूंगी अगर समझ में नहीं आया तो, ठीक है, वो तो जो मुश्किल है, ठीक। चलिए अब मैं बात करती हूँ एल्केन्स की। अब ना कार्बन जो है तुम्हें पता है कैटिनेशन शो करता है, कार्बन कार्बन के साथ बॉन्ड बनाता है और कार्बन बाकी अदर एलिमेंट्स के साथ भी बॉन्ड्स बनाता है। एल्केन्स क्या होते हैं बेटा, जिसमें कार्बन कार्बन के बीच केवल सिंगल बॉन्ड होते हों, ठीक है। एल्केन्स आर दोज कंपाउंड्स जिसमें कार्बन एंड कार्बन के बीच में केवल सिंगल बॉन्ड्स होते हैं। एल्केन्स का दूसरा नाम होता है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, ठीक है। अब यूं मत बोलना मैम सैचुरेटेड शब्द का क्या मतलब होता है। सैचुरेटेड मतलब वो कंपाउंड्स जिनमें केवल कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन हो, बीच में डबल बॉन्ड नहीं होगा, ट्रिपल बॉन्ड नहीं होगा, केवल कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन होगा, ठीक है। हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? हाइड्रोकार्बन्स ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जिनमें केवल कार्बन एंड हाइड्रोजन प्रेजेंट रहता है। एग्जाम्पल के साथ बताती हूँ, दो मिनट का समय दो बस मुझे, ठीक है। जैसे सपोज सबसे छोटा सबसे क्यूट सा हाइड्रोकार्बन है हमारा मीथेन, सी एच फोर। अब इसमें कार्बन एंड हाइड्रोजन ही है ना सिर्फ, और कोई एलिमेंट नहीं है। So methane is my hydrocarbon. Methane, मैं यहाँ पे नाम लिख देती हूँ इसका, मीथेन।
और मीथेन क्या है मेरा स्मॉलेस्ट हाइड्रोकार्बन। आप ये चीजें लिख लीजिए इन सब के बारे में, स्मॉलेस्ट हाइड्रोकार्बन। आप लोगों ने स्टार प्लस पे वो शो देखा है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, जिसमें पहले नैतिक और अक्षरा आते थे, फिर उसके बाद उनकी बेटी कार्तिक और आ, क्या नाम है यार उसका, उस एक्ट्रेस का नाम मैं भूल गई, नव्या, कार्तिक और वो लड़की का नाम भूल गई, जो भी है वो आते थे। तो उसमें होता था कि भाई तुम्हारा रिश्ता क्या कहलाता है। ऐसे ही हम कार्बन से पूछेंगे जब भी हम हाइड्रोकार्बन्स का स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे कि ये रिश्ता क्या कहलाता है। समझाती हूँ कैसे। कार्बन लिखो यहाँ पे। अब कार्बन से हम पूछेंगे कि तेरा रिश्ता क्या कहलाता है। कार्बन बोलेगा कि यार मैं ना चार बॉन्ड्स बना सकता हूँ, मेरा रिश्ता कहलाता है चार बॉन्ड्स बनाना। ठीक है, हम कहेंगे ओके। अब चार बॉन्ड्स बनाएगा यानी कि इसके पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे। मैंने इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर ड्रॉ किया। उसके बाद इस कंपाउंड में केवल हाइड्रोजन बचे हैं, यानी कि यहाँ पर केवल हाइड्रोजन ही आ सकते हैं। Hydrogen, hydrogen, hydrogen and hydrogen. अब मैं क्या करूंगी, कार्बन का ये वाला इलेक्ट्रॉन इसको बोलेगा भाई शेयरिंग में आ जा, ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो ये शेयरिंग में आ गए, ये इसको बोलेगा शेयरिंग में आ जा, ये इसको बोलेगा शेयरिंग में आ जा, ये इसको बोलेगा शेयरिंग में आ जा। तो ये आपस में एक दूसरे के साथ शेयरिंग में आ जाएंगे तो कार्बन का ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। मैं दिखाती हूँ कैसे। देखिए अरे लाल वाले तो इसके पास थे ऑलरेडी, इसको चार और चाहिए थे, तो चार तो थे ही, पांच छह सात आठ, चार इसको और मिल गए। तो शेयरिंग करके कार्बन ने अपना ऑक्टेट पूरा कर दिया। सिंस यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे हैं, सिंगल बॉन्ड बनेगा। अब मैं दिखाती हूं वो सिंगल बॉन्ड थोड़े कलरफुल तरीके से। जो ये सिंगल बॉन्ड बन रहा है इसमें दोनों इलेक्ट्रॉन्स का कंट्रीब्यूशन है, कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स का भी कंट्रीब्यूशन है एंड हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स का भी कंट्रीब्यूशन है। इसीलिए मैं दो डिफरेंट कलर्स में बना रही हूं ताकि तुम समझ सको। कार्बन के इलेक्ट्रॉन का भी कंट्रीब्यूशन है एंड हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन का भी कंट्रीब्यूशन है। एग्जाम में तुम्हें दो रंग से नहीं बनाना है, बट यहां पर तुमको समझाने के लिए मैं बना रही हूं। उसी तरीके से ये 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 दूसरा रंग उठाती हूं मैं, ये ये एंड ये। देखो यार, अगर तुमने एक बारी भी ये टॉपिक नहीं पढ़ा है, it is going to be difficult for you people, but ठीक है, हम बहुत सारी प्रैक्टिस करेंगे एंड हम समझ जाएंगे। मेरे पास बहुत सारे तरीके हैं इसको समझाने के लिए, डू नॉट वरी। तो ये बन गया हमारा मीथेन का स्ट्रक्चर। ठीक है, अब चलो थोड़ा सा ना लेवल अप करते, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं। मैं एक और एल्केन लिखती हूँ यहाँ पे, विच इज ईथेन.
आप लोगों को एग्जाम में सीधा नाम गिवन होगा या स्ट्रक्चर गिवन होगा, सॉरी सीधा स्ट्रक्चर गिवन होगा। स्ट्रक्चर है सी टू एच सिक्स, ठीक है। अब यार देखो, अब इस क्वेश्चन को तुम एग्जाम में कैसे अप्रोच करोगे, मैं सीधी एग्जाम की अप्रोच बता रही हूँ। तुम्हें ना जनरल लाइफ में ये सारे स्ट्रक्चर ड्रॉ करने हैं नहीं, तुम क्यों पढ़ रहे हो, क्यों आ रहे हो तुम यूट्यूब पे, क्यों पढ़ रहे हो तुम लोग मेरे लेक्चर्स? क्योंकि तुम एग्जाम में बढ़िया नंबर लाने हैं। ऐसा थोड़ी ना कि मैडम आप क्यूट लगे पढ़ने आ रहे हैं, हम एग्जाम में बढ़िया नंबर लेके आने हैं ना। तो तुम्हें बस ये सीखना है ना कि एग्जाम में सी टू एच सिक्स को कैसे ड्रॉ करोगे तुम, यही सीखना है ना। दो कार्बन है यहाँ पे, दो कार्बन बना दे। अब तुम्हें पता है कि कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा। अब तुम बोलोगे मैम कैसे पता, डबल भी तो आ सकता है, ट्रिपल, ट्रिपल भी तो आ सकता है, मतलब डबल बॉन्ड भी आ सकता है, ट्रिपल बॉन्ड भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। इसके ना नाम के पीछे एन है, जिस किसी भी चीज के नाम के पीछे एन होगा, जैसे मेरे नाम के पीछे राठी है, स्वाति राठी, तो जो मेरी बहन होगी उसका नाम क्या होगा, समथिंग राठी। तो राठी देखते तुम पता लगा लोगे कि हाँ यार ये ना स्वाति मैम से रिलेटेड होगा। ऐसा नहीं कि दुनिया जगत के राठी मुझसे रिलेटेड है, बट एक आइडिया लग जाएगा। उसी तरीके से जिस भी कंपाउंड के पीछे एन होगा, जिस भी कंपाउंड का सरनेम एन होगा, तुम्हें पता है वहां पे हर एक कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा। इतना तुमने पूरा कर लिया, इतना तुमने समझ लिया कि यहाँ पर एन है इसलिए कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन है। अब शुरू करते हैं ये रिश्ता क्या कहलाता है। इस कार्बन से पूछेंगे कि भाई तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये कार्बन बोलेगा कि भाई मैं चार बॉन्ड बना सकता था, चार में से एक तो मैंने बना दिया, अब और कितने बना सकता है, तीन। तो वो तीन बनेंगे किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, क्योंकि है ही हाइड्रोजन। इस कार्बन से पूछेंगे कि तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये वापस से बोलेगा मैं चार बॉन्ड्स बना सकता था, चार में से एक मैंने बना लिया, तो तीन और बन सकते हैं। वो तीनों किसके साथ होंगे, हाइड्रोजन के साथ। तो तुमने बना दिया ये इथेन का स्ट्रक्चर, ठीक है। रुको अभी तुम्हें मैं और दिखाती हूँ। अच्छा चलो, तुमने सोचा होगा मैम इथेन तो आसान है, मैं यहाँ पर बोल दूँ तुम्हें बनाओ तुम ब्यूटेन का स्ट्रक्चर। मैं यहाँ पे फॉर्मूला लिखती हूँ और ब्यूटेन का फॉर्मूला है सी फोर एच टेन। अच्छा तुम्हें कुछ ना आता हो, तुम्हें जमा कोई ज्ञान ना हो, तुम जमा मूर्ख हो, तुम्हें इतना तो पता है कि चार कार्बन ड्रॉ करने हैं क्योंकि यहाँ पे सी फोर है, इतना तो तुम कर लोगे ना एग्जाम में। इतना कर तू सबसे पहले, चार कार्बन बना, एक दो तीन चार। अच्छा तुमने अब ये देख लिया कि यहाँ पर एन है और मैंने तुम्हें बताया है कि जहां पर भी एन होगा मतलब कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होगा, तो तुमने सिंगल बॉन्ड बना दिए। इतना कर लोगे? हाँ या ना में जवाब दो, मुझे ना डर लग रहा है कि पता नहीं तुम लोग कर भी पाओगे या नहीं कर पाओगे। मुझे डरने की जरूरत है कि नहीं? कर लोगे ना?
जैसे जैसे मैं बता रही हूँ बस वही फॉलो करना है। जितने कार्बन हैं बनाओ, नाम देखा पीछे एन, अच्छा तो कार्बन सिंगल बॉन्ड कार्बन होगा। अच्छा अब इस कार्बन से मैं पूछूंगी कि तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये वापस से कहेगा कि मैडम जी मैं बना सकता हूं चार रिश्ते, चार में से एक रिश्ता तो मैं बना चुका हूं, यानी कि मैं तीन रिश्ते बनाऊंगा। मैं इस कार्बन से पूछूंगी कि तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये बोलेगा कि मैडम चार में से दो तो मैंने बना लिए, एक दो, मैं दो और बना सकता हूं, तो मैं इसके दो और बना दूंगी। मैं इससे पूछूंगी, क्या पूछूंगी, ये रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये कहेगा मैडम दो बॉन्ड बना लिए, दो और बना सकता हूं। यहाँ से कर लिया, इसका यहाँ से कर लिया और बस हाइड्रोजन बना दिया। अब बहुत से बच्चे ये पूछेंगे मैम अगर एग्जाम में आया कि ब्यूटेन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाओ तो वो कैसे बनाएंगे? यूं सिखा दूंगी, अभी के अभी सिखा दूंगी, कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाना। अभी के अभी सिखाती हूँ लुईस डॉट स्ट्रक्चर कैसे बनता है। लुईस डॉट स्ट्रक्चर, लुईस बंदे का नाम था जिसने ये दिया था, ठीक है। अब सपोज मुझे इथेन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है, कार्बन है, कार्बन है। अब ध्यान से देखना, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, बस ध्यान से देखो। तुमने ये बनाना सीख लिया, अगर ये बनाना सीख लिया तो लुईस डॉट स्ट्रक्चर आ जाएगा। कार्बन कार्बन के बीच ये सिंगल बॉन्ड है, मतलब कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे होंगे, दो इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का, एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन का, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बना दे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बना दे, इनको आपस में शेयरिंग में दिखा दे, तो ये वाला बॉन्ड कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है। बस देखते रहना तुम। अब इस कार्बन और इस हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड है, कैसे दिखाओगे, दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयरिंग में दिखा के। यहाँ पे लगा दिया हाइड्रोजन, यहाँ पे भी लगा दिया हाइड्रोजन, यहाँ पे भी लगा दिया हाइड्रोजन, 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 ताकि मुझे बार बार ना ड्रॉ करना पड़े इसलिए लिख रही हूँ मैं। इस हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ होगा, जब ये बॉन्ड बना होगा तो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए होंगे ना, एक इस हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, एक इस कार्बन का इलेक्ट्रॉन। जब ये बॉन्ड बना होगा इसमें एक इस हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन, एक इस कार्बन का, हाइड्रोजन का कार्बन का, हाइड्रोजन का कार्बन का, हाइड्रोजन का कार्बन का, हाइड्रोजन का और कार्बन का, टोटल दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए होंगे ना हर एक बॉन्ड में। तो बना दो फिर, अब तुम पहले इनके इलेक्ट्रॉन्स दिखा दो, एंड कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स दिखा दो। अब देख, जैसे ये बॉन्ड बना जब कार्बन का एंड हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ, ऐसे दिखा दिया। ये बॉन्ड बना जब कार्बन का एंड हाइड्रोजन का शेयर हुआ। ये बॉन्ड बना जब कार्बन का एंड हाइड्रोजन का शेयर हुआ। सिमिलरली यहाँ पे सारे बॉन्ड्स बन जाएंगे और ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर बना दिया तुमने। डिट्टो इसको कॉपी करना है, जहां जहां पे सिंगल बॉन्ड है वहां दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग दिखाई है तुमने, कुछ तुमने नया नहीं किया, कुछ तुमने अलग सा नहीं करा। अब एक बारी जल्दी से ब्यूटेन का बनाओ, ब्यूटेन का बनाओ, अपनी अपनी कॉपियों में फोटो खींच के कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो तुम, डाल सकते हो फोटो खींच के कमेंट सेक्शन में ब्यूटेन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर ड्रॉ करो। कुछ नहीं करना है, जहां जहां पे सिंगल बॉन्ड है, जिस जिसके बीच सिंगल बॉन्ड है उसके इलेक्ट्रॉन्स को शेयरिंग में दिखाना है। मैं साइड हट जाती हूँ, करो शाबाश, hurry up all of you. बहुत बढ़िया कर रहे हो यार, बहुत ही बढ़िया कर रहे हो तुम। और मैं ना जल्दी जल्दी नहीं रश करवाऊंगी तुम्हें, अगर तुम्हें टाइम लग रहा है इसको करने में तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से करो, ब्यूटेन का ड्रॉ करो, ठीक है। आगे चले, ठीक है। अब एक बारी ना जल्दी से हम लोग एल्कीन्स को डिस्कस करते हैं, रश नहीं करवा रही, आराम आराम से करेंगे, प्रैक्टिस भी करेंगे, डोंट वरी। नेक्स्ट क्लास में प्रैक्टिस भी कराऊंगी, जिस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, छोड़ के नहीं जा रही तुम्हें मैं, चिंता ना कर, जब तक कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता ना मैं नहीं जाती, चाहे कुछ हो। एल्कीन्स की बात करते हैं। अब एल्कीन्स में क्या होगा, एल्कीन्स को हम कहते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। सिर्फ अभी लिख लो, जब हाइड्रोकार्बन समझाऊंगी तब पल्ले पड़ जाएगा। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, एल्केन्स थे सैचुरेटेड, ये है अनसैचुरेटेड। अभी हाइड्रोकार्बन्स में अकल नहीं लगानी है, बस इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसलिए लिखवा रही हूँ। इसमें क्या होता है, कार्बन एंड कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। एक ड्रॉ करके दिखाती हूँ मैं आपको। सपोज जैसे सबसे पहला एल्कीन होता है इथीन, मीथीन जैसा कोई शब्द नहीं होता है, याद रखना। एक कार्बन का कभी भी एल्कीन नहीं बनेगा, एल्कीन बनाने के लिए दो कार्बन तो चाहिए ही चाहिए। तो दो कार्बन का इथीन, फॉर्मूला है सी टू एच फोर। फॉर्मूला देखते ही खुश हो जाओ, दो कार्बन है, बना दिए मैडम। अब, अब इथीन है सी टू एच फोर, इथीन है, मुझे ये देखना है कि यहां पर क्या होगा, डबल बॉन्ड आएगा या सिंगल बॉन्ड आएगा। तो जैसे एन देखकर तुम्हारे दिमाग में सीधा चमक गया था ना कि सिंगल बॉन्ड आएगा, उसी तरीके से ईन सरनेम देखते ही तुम्हारे दिमाग में आ जाना चाहिए कि कार्बन और कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा। मैं ट्रिक्स सिखा रही हूँ तुम्हें सीधी, मैं तुम्हें फालतू के ज्ञान नहीं दे रही, मैं फालतू का ज्ञान नहीं बांट रही, सीधी ट्रिक्स सिखा रही हूँ। ईन देखते ही दिमाग में बत्ती चल जानी चाहिए कि यहाँ पर डबल बॉन्ड आएगा। डबल बॉन्ड कैसे बनाओगे?
कैसे बनाओगे डबल बॉन्ड? जैसे ऑक्सीजन में था, ये कार्बन इसके साथ शेयर कर लेगा, ये कार्बन आपस में शेयर कर लेंगे, डबल बॉन्ड बन गया। अब इस कार्बन के पास दो इलेक्ट्रॉन्स बचे हुए हैं, टोटल चार थे ना, चार में से दो तो आ गए शेयरिंग में, दो बचे हुए हैं। इसके पास भी टोटल चार थे जिसमें से दो तो आ गए शेयरिंग में, दो बचे हुए हैं। वो किसके साथ बनेगा? हाइड्रोजन के साथ बनेगा। ये देखो बन गया लुईस डॉट स्ट्रक्चर। था कुछ मुश्किल यार? ये नहीं है बिल्कुल भी मुश्किल। तुम लोगों को बस आइडेंटिफाई करना है कहाँ पे सिंगल बॉन्ड आ रहा है, कहाँ पे डबल बॉन्ड आ रहा है, कहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है। जिसका सरनेम एन है वो सिंगल बॉन्ड है, जिसका सरनेम ईन है वहाँ पे डबल बॉन्ड है। ट्रिपल बॉन्ड जब पढ़ाऊंगी तब सिखा दूंगी। तो इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, तुमको बस सिंपल ट्रिक्स सिखानी है। हमारे दिमाग में ना एक कन्वेंशनल तरीके फिट हो रखे हैं कि पहले लुईस डॉट स्ट्रक्चर बना, उसके बाद रट की किस तरीके से क्या हो रहा है। तुम्हें दो चीजें याद रखनी है, एन है तो कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड बना दे, और सिंगल बॉन्ड कैसे बनेगा, दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग दिखा दे। अच्छा, ईन है तो कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड बना दे। कैसे बनाऊंगी ये डबल बॉन्ड में? कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन। अच्छा, अब इस कार्बन एंड हाइड्रोजन के बीच तो सिंगल बॉन्ड ही रहेगा ना, क्योंकि यहां पर तो बस दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे, एक इसका और एक इसका, तो यहां पे सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन बना दूंगी। इस कार्बन एंड हाइड्रोजन के बीच में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, तो यहाँ पे भी सिंगल बॉन्ड बना दूंगी, यहाँ पे भी सिंगल बॉन्ड बना दूंगी, यहाँ पे भी सिंगल बॉन्ड बना दूंगी। बस ये देखना है, थोड़ा ना स्मार्टली वर्क करना पड़ेगा। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा draw the Lewis dot structure, draw the structures, दस दस स्टेप थोड़ी ना लिखते रहोगे तुम, इतने खाली टाइम है तुम्हारे पास। स्मार्ट वर्क करना सीखो, चार चीजें याद करो इन टोटल, पूरी की पूरी कोवलेंट बॉन्डिंग खत्म तुम्हारी, पूरा का पूरा हाइड्रोकार्बन्स खत्म तुम्हारा। अगली क्लास तक तुम्हारा हाइड्रोकार्बन्स की जो वो होमोलोगस सीरीज है वो तक निपट जाएगी। बस एक क्लास और पूरा का पूरा चैप्टर तुम लोगों को क्लियर हो जाएगा। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, चिंता नहीं करनी है कि बहुत ज़्यादा जल्दी हो रहा है ये सब। अगर मेरी मानो तुम, अगर मतलब तुमने कभी माना है कि हाँ जी मैम हमारी बढ़िया केमिस्ट्री पढ़ाती है, चार क्वेश्चंस लगा एल्केन के, चार क्वेश्चंस लगा एल्कीन के, ना निकले तो तुरंत कमेंट सेक्शन में लिखियो मैडम नहीं निकला, मैं देखूंगी कमेंट और मैं क्लास में प्रैक्टिस कराऊंगी। मैं प्रैक्टिस कराती रहूंगी जब तक तुम लोगों को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और मुझे रटवाना नहीं है तुम लोगों को।
ठीक है। तो इसलिए आज की क्लास में छोटी रख रही हूँ क्योंकि ये बहुत से बच्चों के लिए शायद नया कॉन्सेप्ट हो सकता है, उनको बिल्कुल ही ऐसा लग रहा होगा कि पता ही नहीं क्या चल रहा है, कहाँ से तीर आ रहे हैं, कहाँ से इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं। प्रैक्टिस कर, नहीं हो पा रही है तो कमेंट में जाके लिख मैडम नहीं हो रही है प्रैक्टिस, करवा दो। मेरे पास आए हो, अपना डेटा यूज किया है तो थोड़ा यूजफुल ही हो जाओ, थोड़ा इस चीज को यूज ही कर लो, है ना, थोड़ा अपना फायदा ही निकलवा लो इसमें से। बता दो मुझे कि नहीं आ रहा है मैडम, एक क्लास तो देख ली, एक क्लास और सही, ठीक है जी। चलिए, सो अगली क्लास में मैं आपको एल्कीन्स के और एग्जाम्पल्स कराऊंगी एंड एल्काइंस कराऊंगी, तो चिंता नहीं करनी है, बढ़िया तरीके से हौली हौली हो जाना है सब, ठीक है जी। चलिए, सो नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे हम लोग, यही covalent bonding, alkanes, alkenes and alkynes, इनके मिलाकर हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। और इन्हीं क्वेश्चंस के थ्रू मैं आप लोगों को समझाऊंगी होमोलोगस सीरीज क्या होती है, होमोलोगस सीरीज क्या होती है। मैं बिल्कुल नहीं रटवाऊंगी, ये चीज मैं बता रही हूं, मैं क्वेश्चंस के थ्रू करवाऊंगी, जो तुम्हारे बोर्ड में पूछा जाएगा, जिस तरीके से पूछा जाएगा वो करवाऊंगी, ठीक है जी। चलिए, तो फिर मिलते हैं आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए रोना नहीं है, परेशान नहीं होना है, स्वाति मैडम है यहाँ पे तुम्हारी, अभी गई नहीं हो अभी कहीं मैं, ठीक है। चलिए, तब तक के लिए अच्छा बाय बाय तो कर देते हो, थैंक यू, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चे लोग।